आपने ऑक्सफैम का रिपोर्ट भी पढ़ लिया होगा,
जी।
लेकिन उसके साथ जो सबसे देश के बड़े पूंजीपति हैं, क्या वे फ्रॉड हैं, हेराफेरी किया है, ये आपको नहीं पता लगा होगा। यह एपिसोड यही पड़ताल करने की कोशिश है कि देश का सबसे धनी व्यक्ति अडानी, गौतम अडानी, कौन से जालसाजी में है, कहां हेराफेरी किया है, कहां उनके खिलाफ रिपोर्ट आई है, ये आपको गोदी मीडिया नहीं बताएगा, सोशल मीडिया पे भी आपको नहीं दिखेगा। लेकिन AmbedkarNama हर समय इस तरह के मुद्दों की पड़ताल करता रहता है और जन जन सरोकार के जो मुद्दे हैं आपको बताता रहता है। चलिए अब बात करते हैं अडानी समूह स्टॉक हेरफेर और अकाउंटिंग धोखाधड़ी फ्रॉड में शामिल अमेरिका के एक फर्म ने यह रिपोर्ट दी है। क्या है मसला? अब लड्डू और बुनिया जलेबी भूल जाइए रिपब्लिक डे का। देश को जो लोग लूट रहे हैं वो कहां कहां क्या हेराफेरी करते हैं ये आपको जानना जरूरी है, क्योंकि आप खा रहे हैं बूंदी, लड्डू, जलेबी और वो खा रहे हैं मलाई, तो ये आपको जानना जरूरी है कैसे हेराफेरी करते हैं लोग। और इस एपिसोड में सीनियर पत्रकार, वरिष्ठ पत्रकार, संपादक सह अधिवक्ता JP Singh साहब मौजूद हैं। उनसे बात करेंगे कि अडानी फंसा का। स्वागत है AmbedkarNama.
जी सर नमस्ते।
सर नमस्ते सर।
देखिए देखिए सर, थोड़ा पीछे चलिए और हर्षद मेहता का कार्यकाल याद कीजिए। हम उसके पहले नहीं जाना चाहते, लोग भूल जाते हैं। हर्षद मेहता ने नहीं नहीं, मतलब हम प्रवृत्ति की बात कर रहे हैं, पैसे की बात नहीं कह रहे हैं।
वो तो कम पैसे का था सर, वो तो वो तो कम। हाँ प्रवृत्ति, हाँ जी,
प्रवृत्ति जो है वो मतलब होता ना कि डिजाइन कहाँ से कहाँ जाती है।
जी
हर्षद मेहता ने ऐसा बूम जो है शेयर मार्केट में लाया था कि जो लोग शेयर मार्केट की ओर देखते नहीं थे, उन्होंने जो है अपने गाढ़ी कमाई के पैसे जो है वो शेयर मार्केट में लगाने शुरू किए।
जी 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 हम्म।
और उसमें जो शेयर तब जब आते थे उसमें प्रीमियम वाले शेयर बहुत कम होते थे। आमतौर पर शेयर जो है दस रुपए का दस रुपए में ही मिलता था, जो अगर आप बेसिक शेयर कंपनी से खरीदें जब उनका शेयर आउट हो तो, और नहीं तो जब आप मार्केट से खरीदेंगे तो मार्केट से तो मार्केट के दाम में खरीदना पड़ेगा।
जी।
और शेयर और हर्षद मेहता की सब जालसाजी पकड़े जाने के बाद, हर्षद मेहता के जेल जाने के बाद पूरा शेयर बाजार मुंह के बल धड़ाम से गिर गया था।
हम्म।
पूरा शेयर बाजार। और जो तमाम बहुत से निवेशक थे जो अपनी गाढ़ी कमाई का पैसा, जो अपने प्रोविडेंट फंड का पैसा, जो ये सब लगा के एक का चार मनी करना चाहते थे, वो जो है मतलब क्या कहते हैं मुंह के बल गिरे। और उसके बाद से ही ये म्यूचुअल फंड का जो है दौर शुरू हुआ। क्या म्यूचुअल फंड के इतने फंड हैं, उसमें आप अपना पैसा लगा के विशेषज्ञों द्वारा अपना इन्वेस्टमेंट कराइए। और उसमें भी बहुत रिस्की म्यूचुअल फंड भी हैं और बहुत डिफेंसिव म्यूचुअल फंड भी हैं। अब उसमें भी आपकी जो है चाहत के अनुसार है। आप अखबार में पढ़ते हैं कि इनका फंड जो है एक साल में 325 गुना बढ़ा, इन्होंने इतना रिटर्न दिया।
सर सर
सुनिए तो, हाँ मैं भी जोड़ता हूं उससे ना।
मेरा पीएफ में ही पैसा है, पीएफ में ही पैसा आप ही को दे दूंगा, वहीं रहूंगा इलाहाबाद में।
हाँ। <laughs> तो आपसे बताएं कि जो है वो पता चला कि जो है उसमें भी कितने लोग डूबते हैं जो ब्लू चिप फंड में लगाते हैं ज्यादा मनी के लिए, मार्केट डाउन होता है तो पूरा पैसा डाउन हो जाता है। इसके बाद आप सत्यम कंप्यूटर पर आइए, दस रुपए का सत्यम कंप्यूटर का शेयर सात आठ हजार तक जो है मतलब गया था, आपसे बता रहा।
जी।
और सत्यम कंप्यूटर ऐसा डूबा, उसके मालिक को गिरफ्तार किया गया। मतलब क्या क्या कहानी हुई सत्यम राजू को आप लोग सब जानते हैं। फिर मार्केट डूब के टूटा।
हम्म।
अभी जो हिंडनबर्ग ने अडानी जी के शेयर के और ये जो इनका जो इतना पैसा जो चढ़ा जा रहा है, जो इतने बड़े जो है वो फोर्ब्स लिस्ट में दूसरे नंबर पर और पहले नंबर पर जो है आते भए और चौथे नंबर पर पहुंच गए हैं आज।
जी।
इनका सात खरब, अरब नहीं, चार से सा, पांच से सात खरब रुपया केवल एक रात में डूब गया है हिंडनबर्ग की रिपोर्ट पर।
खराब। एक रात में?
जी। और मार्केट में मार्केट में भीड़ लगी हुई है इनका शेयर बेचने की, आपसे बता रहे हैं।
यही थंबनेल लगाने वाला हूँ।
क्यों? क्योंकि जो है इतनी खतरनाक रिपोर्ट है और इनके बारे में जो एक प्रकार का सच पूछिए तो पूंजीवाद का राष्ट्रीय संकट है देश में, आर्थिक उदारीकरण का ये राष्ट्रीय संकट मैं इसको मानता हूं। और इतना बड़ा ये जो है मामला घोटाला हो गया, सात खरब रुपया एक रात में डूबना, भारतीय निवेशकों का पैसा जो है मतलब इतना डूबना, आपसे बता रहे हैं।
बाप रे बाप।
आपको बताएं कि इसमें भारत सरकार को सामने आकर ये बताना चाहिए कि, कि अडानी समूह मनी लॉन्ड्रिंग, टैक्स चोरी, दस्तावेज में हेराफेरी कर रहा है कि नहीं कर रहा है। जो हिंडनबर्ग की जो है रिपोर्ट में जो दो साल के रिसर्च के बाद जो है वो क्या कहते हैं सामने आई है, उसमें कितनी सच्चाई है।
जी।
क्या देश के लोगों का पैसा हर्षद मेहता, सत्यम कंप्यूटर या इस तरह जो हाई सर्किट लग करके और शेयर बाजार में घोटाला होता है उसका शिकार होकर के जो है फिर से एक बार जो है वो क्या कहते हैं मतलब ठगे जाए ठगे जाएंगे भारतीय निवेशक।
सर।
एक बार फिर ठगे जाएँगे। कब तक ठगवाएँगे आप आर्थिक उदारीकरण के नाम पर आप बता रहे
तो नहीं, नहीं, ये तो ये तो खरबों का मामला है सर, ये ये करोड़ का नहीं है।
खरबों का मामला है हाँ करोड़ का नहीं है, और सीधे सीधे नंबर एक से नंबर चार पर आप गिरे हैं।
हाँ।
वो भी आप रात से डैमेज कंट्रोल कर रहे हैं। आप मार्केट में हवा फैला रहे हैं साहब हम इसमें मुकदमा करेंगे। अब सवाल इस बात का है कि जब आपके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग, टैक्स चोरी, भ्रष्टाचार, और आप ये समझ लीजिए कि कोई इनका शेयर नहीं है जो इनकी जो नवरत्न कंपनियाँ हैं।
हम्म।
अडानी ट्रांसमिशन लगभग दस परसेंट, अडानी पोर्ट्स सात परसेंट, अडानी विल्मर पांच परसेंट, अडानी पावर पांच परसेंट, अडानी टोटल गैस चार परसेंट, अडानी ग्रीन एनर्जी ढाई परसेंट, अडानी एंटरप्राइजेस सवा सवा परसेंट गिरकर बंद हुआ है।
हम्म।
अंबुजा सीमेंट जो इन्होंने हाल में खरीदी थी वो सात परसेंट, एसीसी सीमेंट सवा सात परसेंट और एनडीटीवी का शेयर पांच परसेंट गिरा है। ये भी रात की कहानी है। आज 26 जनवरी है, शेयर मार्केट बंद है, कल खुलेगा तो देखिएगा क्या होगा।
वीडियो कल डालूँगा, लेकिन आपके आपके ऊपर भी अडानी केस कर सकता है सर।
हमारा कहना है कि ये ये
आपके ऊपर अडानी केस।
हमारे ऊपर क्या करेगा सर? ये तो ये तो जो बाजार में जो आपके सारे अखबारों में आंकड़े हैं मैं वो पढ़ के बता रहा हूँ। बिजनेस स्टैंडर्ड से लेके किसमें आंकड़े नहीं है ये। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट तो और इनके बारे में खतरनाक है कि इनका जो है जो फ्रॉड फ्रॉड और जो इन, इन
नहीं, अडानी योगी, अडानी योगी को बोल, इतना आप बेबाकी से बोल रहे हैं तो अडानी योगी को बोल के आपको जेल में डलवा सकता है।
जी नहीं, वो हमको डलवा दे, लेकिन जो ये ब्लैक एंड व्हाइट में है सर, ये हम अपने से नहीं बोल रहे हैं, मैं कोई मार्केट विशेषज्ञ नहीं हूं।
जी।
ये जो ब्लैक एंड व्हाइट में तमाम मीडिया में जो आ रहा है, और आपको पहले ही बता दूं कि अडानी ग्रुप में जो अडानी के सीईओ, एफएफओ के कई कई पद उसमें हो जाते हैं, उन्होंने कहा कि ये सब झूठ है और हम जो है लीगल जो है वो क्या कहते हैं रास्ते को ढूंढ रहे हैं कि हम इनके ऊपर मुकदमा करेंगे। अब आप ये सोचिए कि जो आपका जो है ये सब रिपोर्ट आई है,
किसके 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 ऊपर करेगा मुकदमा? जो अमेरिकन जो एजेंसी है?
हिंडन हिंडनबर्ग के ऊपर करेंगे, हिंडनबर्ग के ऊपर जो कंपनी है, अमेरिकी फर्म है, उसी पर करेंगे ना।
अच्छा। जी जी।
उसी ने तो आंकड़ा दिया है ना, जिस आंकड़े को लेकर पूरी दुनिया में जो आर्थिक विशेषज्ञ ले उड़े हैं।
जी।
ये बिजनेस स्टैंडर्ड पर करेंगे कि नवभारत टाइम्स पर करेंगे कि जनसत्ता पर करेंगे कि इंडियन एक्सप्रेस पर करेंगे, ये किस पर करेंगे?
हम्म।
हिंदू पर करेंगे, सब में तो रिपोर्ट रात ही से है।
आप जेपी JP Singh पर करेंगे, JP Singh पर करेंगे पहले।
हाँ तो JP Singh में कर देंगे तो हम भी चलेंगे और आपको भी कहेंगे आइए हमको जो है कुछ यहीं पर जो है वो किचन कैबिनेट खोल के खाना बनाया जाए, कैदियों को भी खिलाया जाए, हम लोग भी खाएं। <laughs>
लिट्टी बनेगा जेल में।
नहीं, जेल में चिकन मटन बनेगा अगर जेल जेल का जो है मैनुअल काम करेगा तो।
<laughs> सर
हम हम लोग तो उसी से विशेषज्ञ हैं सर।
सर विस्तार से बताएँ, अडानी अडानी अब लपटाने के मोड में है क्या लग रहा है?
तो कह, कह, कह हाँ हाँ। आपको बताएँ कि ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट में कहा गया है और हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में कहा गया है कि अडानी पर इतना ज़्यादा कर्जा है
जी। जी।
कि अडानी जो है किसी दिन चुपके से शेयर बेच करके मार्केट से निकल जाएँगे। और अडानी के भाई विनोद अडानी के भाई विनोद अडानी और और रिश्तेदार मॉरिशस टैक्स हेवंस में उन्होंने सेल कंपनियाँ खोल रखी हैं, जिनके माध्यम से बहुत बड़े पैमाने पर, वो जो सेल कंपनियों के माध्यम से बहुत बड़े पैमाने पर मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, ब्लैक मनी व्हाइट हो रही है।
तो जाएँगे कहाँ?
और कहा तो यहाँ तक जा रहा है इस समय कि नोटबंदी के दौरान भी जो है बहुत काला पैसा सफ़ेद हो गया इन्हीं सब कंपनियों के माध्यम से।
हम्म।
जो ये कह रहे थे काला पैसा आ जाएगा और पता चला जितना आपने जो है नोट का नोटबंदी किया था उससे ज़्यादा नोटबंदी का नोट आपके वहाँ वापस आ गया।
जी।
और जो बैंक में लिया गया जहाँ बिल्कुल वो नकली नोट और असली नोट पहचानने की मशीन लगी हुई है, वहाँ भी उसमें पहचान में नहीं आ गया कितना नकली नोट उसके चक्कर में आ गया। सब आप ही कह रहे हैं, हम नहीं कुछ कह रहे हैं। तो सवाल इस बात का है, अभी कुछ नहीं रिएक्शन, कोई रिएक्शन नहीं है, इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ।
तो भारत सरकार का क्या रिएक्शन है सर? भारत सरकार का क्या रिएक्शन?
मैंने आप समझिए कि हिंडनबर्ग ने यह दावा किया है कि अडानी ग्रुप कई सालों से स्टॉक मैनिपुलेशन और अकाउंटिंग फ्रॉड में शामिल है।
क्या बात है।
अब आप एक बात समझिए, आप आपने कोई सौदा, कोई ज़मीन पचास लाख रुपए में खरीदी
हम्म।
आपने, और आपने अपने जो पार्टनर बिज़नेस दोस्त हैं, पार्टनर हैं, उनको बताया कि साहब ये हमने पचास लाख में तो हमने जो है क्या कहते हैं सब नंबर एक में खरीदी है, इसमें टोटल कास्ट दो करोड़ रुपया आया है और इसका जो है हम लोग दस करोड़ पंद्रह करोड़ रुपया इसमें से कमाएँगे।
जी। हम्म।
तो आपने उनसे उनसे भी पचास पचास लाख रुपया ले लिया, तो तीन तीन हो गए। आपने पचास लाख अपना लगाया था तो मतलब आपने उनको पार्टनर बना लिया, तो आपका तो पचास लाख निकल आया।
जी।
डेढ़ करोड़ और आपने ऊपर से ले लिया, शुरू में ही आपने डेढ़ करोड़ की प्रॉफिट ले ली उनको पार्टनर बना करके। और फिर उसके बाद जो है आपका जो है वो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का खेल शुरू हुआ। बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में आपने बताया कि साहब जो है वो डेवलपमेंट अथॉरिटी इसको पास करने के लिए एक फ्लैट का दस लाख रुपया जो है वाइस चेयरमैन डेवलपमेंट अथॉरिटी के मांग रहे हैं और ये मांग रहे हैं। तो आपने को अगर 300 फ्लैट बनाना हो तो 300 फ्लैट का 10 करोड़ जोड़ लीजिए, ए दस दस लाख एक एक फ्लैट का। अब उतना और ब्लैक मनी हो गई। फिर जो आपने जो बनाने के दौरान इंजीनियर को और उनको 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 घूस दिया, उनकी ब्लैक मनी और ब्लैक मनी उसमें और लग गई।
हम्म।
और आप जिस समय उसको फ्लैट बना करके और कंज्यूमर को बेचते हैं तो उसमें जो आपकी ब्लैक मनी लगी और प्लस जो वाइट मनी लगी, वो दोनों जोड़ के अपना प्रॉफिट जोड़ के आप जो है क्या कहते हैं उसको कंज्यूमर को देते हैं। तो कंज्यूमर से कहते हैं कि भाई इतना हमारा ब्लैक मनी लगा, इसलिए हम ब्लैक मनी के रूप में इतना लेंगे और वाइट मनी के रूप में इतना लेंगे।
मोदी जी ने रेरा और ये सब लगा के वो जो ब्लैक मनी वाला सिस्टम है उसको रोक दिया, लेकिन वो रोक दिया तो क्या ये सुनिश्चित किया कि बिना ब्लैक मनी के बिल्डर का जो है वो बिल्डिंग बन जाए? आखिर वो जो बिल्डिंग जो है बनाएगा और जिसमें वो नीचे से ऊपर तक उसने डेवलपमेंट अथॉरिटी को नक्शा पास कराने से लेके लेआउट पास कराने का पैसा दिया है, वो पैसा जो है कहाँ से वसूलेगा? अपने घर से देगा? तो वो तो मुंह के बल बैठ जाएगा, चाहे वो जेपी ग्रुप हो, चाहे पार्थ ग्रुप हो, चाहे आम्रपाली ग्रुप हो, चाहे जो ग्रुप हो। आप देखते होंगे दिल्ली में, नोएडा में कितनी बिल्डिंगें अधबनी खड़ी हुई हैं। आप पता लगाएंगे तो पता लगेगा पूरा खेल फर्रुखाबादी ये है। तो सवाल एक है कि इनका जो जो इनका जो आपका अडानी का जो अकाउंट्स जांच रहे हैं, जो उनका सब वो विदेशी व्यापार देख रहे हैं, जब उन्होंने जो है क्या कहते हैं इस पर रिसर्च करना शुरू किया दो साल से, सारी चीजों का पता लगाना शुरू किया, तो जैसे हमको मान लीजिए बिल्डिंग के बारे में मालूम है तो बिजनेस नहीं करता, वैसे उनको भी पता चला होगा ना, और उनको भी पता चला होगा तो उन्होंने देखा कि साहब अच्छा आपके पास मान लीजिए कि स्टॉक, आप दिल्ली सीपीडब्ल्यूडी देखिए, आप बता सड़क जो बनाती है, तमाम काम सीपीडब्ल्यू करती है ना, वो मतलब मान लीजिए प्राइवेट कंपनी नहीं है, तो उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए जो है वो होगा, क्या कहते हैं मतलब तमाम ऐसा रहतिया माल होगा जो बनाने के दौरान काम आता है, तो वो खरीदती है जो है कंपनियां और उसको अपने यहाँ स्टॉक करती हैं।
सर और हम्म। जी। जी। ठीक है। जी।
मान लीजिए कि जो है एक लाख टन उन्होंने जो है मान लीजिए सीमेंट खरीदा, उन्होंने एक लाख टन आपके कागज में दिखा दिया, एक लाख टन सप्लाई मान लीजिए पचहत्तर लाख टन लिया, जो भेजने वाला है और जो रिसीव करने वाला है वो तो आप हर जगह नहीं है ना, आपके कर्मचारी ने फर्जी रिसीप्ट दे दिया तो मौके पर तो पच्चीस लाख टन कम मिला है।
हम्म। हम्म।
आप वेरीफाई नहीं करेंगे तो कैसे पता चलेगा कि एक लाख टन है कि जो है वो क्या कहते हैं पचहत्तर हजार टन है। पच्चीस हजार टन तो उसमें से बीच में से गायब है ना। इस तरह का जो मैनिपुलेशन है, मतलब ये सब बहुत बारीक मैनिपुलेशन है और ये ह्यूमन मैनिपुलेशन है जिसको आप एक साथ सबके यहाँ नहीं पकड़ सकते कि जिसके यहाँ छापा मारेंगे वहां पकड़ा जाएगा। फिर छापा मारने जो आपका गया वो अगर पैसा लेके चला आया तो आप क्या करेंगे? उसने देखा कि यहाँ जो है क्या कहते हैं एक, एक लाख टन माल कम है, उसने दिखा दिया कि साहब इसमें केवल पांच हजार टन माल कम है, पंचानवे हजार टन है, और जबकि है नहीं, तो पंचानवे हजार टन तो उसका क्लियर हो गया ना, तो पांच पांच हजार टन आपके सामने आएगा साहब।
सर सर
हर जगह तो बेईमानी है। जी
सर अ, एक जगह हम बाबा के एक आश्रम में गए थे।
जी।
वो पैंतालीस हजार रुपए जो है ना मशरूम वाला खाए एक बार।
जी।
हाँ, वो पैंतालीस हजार रुपए किलो वाला था मशरूम। एक बार मैंने टेस्ट किया।
जी।
हम्म, बाबा के आश्रम में। वो पिछले
<laughs>
तो ये जो पूरा हेरा फेरी चल रहा है, ये कहने का मतलब ये है, वो सौ ग्राम मशरूम आया था, सौ ग्राम ओनली, दो सौ लोग खाए थे उसमें, इतना फैलता है वो। तो ये जो हेरा फेरी चल रहा है, इसका मशरूम कहाँ जा रहा है?
अब ये तो शोध का विषय है।
हैं? ये तो हर्षद मेहता तो कुछ भी नहीं है, वो तो पीनट, वो तो छोटा सा पीनट था।
ये शोध
ये तो पूरा पैंतालीस हजार।
हमने तो आपको सिस्टम बताया ना भाई, हमने तो आपको सिस्टम बताया कि जैसे आपका अडानी का अभी जो है दो तीन महीने पहले क्रेडिट साइट्स जो है वो उसने एक रिपोर्ट क्रिसिल ने छापी थी कि अडानी ग्रुप आक्रामक तरीके से कारोबार विस्तार कर रहा है, जिससे कंपनी पर वित्तीय दबाव लगातार बढ़ता जा रहा है और कंपनी का कैश फ्लो घट रहा है।
जी। जी।
क्रेडिट साइट ने यह भी कहा था कि अगर हालात बिगड़े तो कंपनी कर्ज के जाल में बुरी तरह से फंस सकती है और वर्ष 2022 में कंपनी का कर्ज 2.2 लाख करोड़ रुपए हो गया था।
हम्म।
फिर इन्होंने बहुत दबाला तो उन्होंने कहा कि नहीं, हमको थोड़ा आकलन में गलती हो गई। लेकिन अब जो ये आपका हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई है, ये तो उसी रिपोर्ट को आगे पुष्टि कर रही है।
हम्म।
सवाल इस बात का है कि आपका अपना एक भी पैसा नहीं लगा,
हम्म।
आपने मार्केट से उठाया, मार्केट में इन्वेस्ट किया और आपका पैसा दिन दूनी रात चौगुनी बाई हुक और बाई क्रुक जो है वो पुष्पित पल्लवित हो रहा है। तो किसी दिन उसमें से अगर एक चूड़ी खसकी और वो जो है क्या कहते हैं गिरना शुरू हुआ तो आप संभाल नहीं पाएंगे, मुंह के बल गिरेंगे आपसे बता।
हम्म।
देखिए, एक शिवाजी के बारे में एक जो है बहुत छोटा सा जो है किस्सा बहुत मजबूत वो है, मतलब मशहूर है, आपसे बता रहे हैं। या आप हम लोग पूर्वांचल के रहने वाले हैं, हम लोगों के यहाँ जब पत्तल में भात दिया जाता है तो बच्चे को क्या सिखाया जाता है? बच्चे को सिखाया जाता है कि पत्तल के भात को ऐसे ऐसे दबाओ और दबाने के बाद जब वो दब जाए तो बीच में उसको जो है वो एक गड्ढा बना के कुआं नुमा या एक गड्ढा बनाओ जिसमें दाल दिया जाता है ताकि दाल फैले नहीं, दाल के लिए अलग से कटोरी नहीं दी जाती भोज भात में।
हम्म गोल गोल करो। दा, दाल दाल। हाँ।
और आप अगर यही दक्षिण में चले जाइए तो दक्षिण में जो चावल आपको जो परोसा जाएगा, एक तो भुजिया चावल होगा, ऊपर से चावल में जरा भी मार नहीं रहना चाहिए। बनाने के बाद उसमें आपके क्या कहते हैं डोलची, उसमें डलिया में डाल के उसमें दो बाल्टी पानी डाल दिया जाता है, छान दिया जाता है बिल्कुल, ताकि बिल्कुल मार ना रहे, और फिर चावल को भरभरा दिया जाता है तो उसमें जरा भी लस नहीं रहता। फिर वो चावल जब केले के पत्ते पे रखा जाता है और उसमें जब सांभर डाला जाता है
हम्म।
तो सांभर इधर भागता है, सांभर उधर भागता है, क्योंकि उसको रोकने का चावल में सेल्फ सिस्टम नहीं है, जो पूर्वांचल में जिसको सिखाया जाता है।
<laughs> हाँ, क्या बात! वो हम लोग खाए हैं, भोज खाए हैं सा शाद
तो आपको बताएँ, हाँ हाँ, तो जब आप समझिए कि शिवाजी एक बार जंगल में भटक गए और एक बुढ़िया के जो है वो क्या कहते हैं झोपड़ी थी, दिया जल रहा था, वहाँ गए, तो वो बुढ़िया तो नहीं जानती थी कि ये शिवाजी हैं। उसने सोचा कोई सैनिक है, कहा आओ बैठो पानी पियो, तुम दूर से आ रहे हो लगता है रास्ता भटक गए हो।
हुँ।
कहे हाँ। कहे खाना खाओगे बेटा, हमने चावल दाल बनाया है। कहा हाँ माँ भूख बहुत लगी है, हम खा लेंगे।
हुँ।
तो उसने जो है पत्तल दिया, पत्तल में चावल दिया और चावल में जब दाल डाला तो दाल लगा इधर उधर बहने। तो इधर शिवाजी चावल रोकते थे तो उधर बहने लगता था, उधर रोकते थे तो जैसे दक्षिण भारत में बहता है।
हुँ।
तो उसने कहा कि बेटा इसको जरा दबा के इसको बीच में जरा वो करके चावल को उस तरह रोको ना, ऐसे नहीं रुकेगा, तुम तो शिवाजी की तरह हो।
<laughs> हुँ।
तो शिवाजी को कौतूहल हुआ कि जो है हमको ये शिवाजी कैसे कह रहे हैं, कहीं क्या हुआ माँ, शिवाजी क्या गड़बड़ करते हैं?
हुँ।
कहीं बेटा वो एक के बाद एक किला जीतता है और जो जीतता है उसकी मजबूती नहीं करता, दूसरा किला जीतते निकल जाता है, इसलिए पहला किला जो है उसका फिर से उसके हाथ से निकल जाता है।
हुँ, अब वहीं से अकल लिए थे।
अब चावल और दाल, अब चावल और दाल का जो है वो समझ लीजिए कि उसका आपका युद्ध शास्त्र क्या है।
हुँ, यस।
तो सवाल इस बात का है कि जब आप आक्रामक तरीके से बढ़ेंगे तो आपका अगर एक लोन, दो लोन, पाँच लोन या इस तरह कुछ भी सरकार और आपने उसकी मजबूती का इंतजाम नहीं रखा हुआ है, क्योंकि आप तो सफलता के घोड़े पे सवार होकर दौड़ रहे हैं और आपको चावल का जो है वो, वो पीठा बना करके और उसमें जो है वो क्या कहते हैं तालाब बनाने का जो है आपने सीखा ही नहीं है, तो मुँह के बल सारा का सारा गिर जाएगा।
पता नहीं।
सबका इसी तरह गिरता है। आपसे बता रहे हैं, आप देखते होंगे कि जब लोगों का धंधा गिरता है तो एक भी नहीं बचता।
सर 2 सवाल जी। सर अ, 2 सवाल लूँगा और चूँकि आपकी नज़र इस पे बहुत मैं अर्थशास्त्र का छात्र नहीं हूँ, इतिहास का हूँ।
जी जी, मैं भी नहीं हूँ सर, मैं तो विज्ञान और लॉ का छात्र हूँ।
लेकिन आप पत्रकार हैं।
<laughs> जी, थोड़ी हमारी नजर सब जगह रहती है।
तो एक बात बताइए हाँ, एक बात बताइए कि जो निवेशक हैं, उन पे क्या इसका असर पड़ेगा?
जी जी।
दूसरा, अगर 2024 में सरकार बदली, मान लीजिए आज, है ना? तो इसका इम्प्लीकेशन क्या होगा? 2 सवाल मेरे ज़हन में आ रहे हैं।
देखिए सर, 2024 में सरकार बदली तो वो कह रहे हैं हमको मोनोपोली नहीं चाहिए, अगर दूसरे सरकार जैसा कि अगर आ सकती है कांग्रेस की मान लीजिए, मोनोपोली नहीं चाहिए, लेकिन हमको आर्थिक उदारीकरण चाहिए।
हुँ। जी। जी। जी।
वो इससे नहीं हटना चाहते, या अभी नहीं हटने की बात इसलिए कह रहे हैं कि ऐसा ना हो कि इस आर्थिक उदारीकरण के नाम पर हमारी सरकार उड़ जाए या हमारी सरकार ना आए।
जी।
वो तो आने के बाद पता चलेगा कि इनकी जो है आर्थिक पॉलिसी क्या होगी।
जी।
मोनोपोली नहीं होगी, वो मोनोपोली अगर नहीं होगी तो आपको जो मोनोपोली हो गई है वायु, सड़क, जल जल परिवहन जो है आपका कोयला, इस पे जो मोनोपोली होती जा रही है, सीमेंट पे जो मोनोपोली होती जा रही है, उसके लिए आपको कानून बनाना पड़ेगा, जैसा कि आप कह रहे हैं कि हम मोनोपोली नहीं होने देंगे।
ठीक है।
और कानून बनेगा तो फिर ये जितने भी इस तरह के लोग हैं जो आपका क्रोनी कैपिटलिज्म में आगे बढ़ रहे हैं, उनको कहीं ना कहीं धक्का लगेगा।
सर।
और दूसरी बात, एक सवाल और आपने क्या पूछा सरकार आने के अलावा?
ये पूछा था कि निवेशक जो है पूरा जो घोड़े पे चढ़े हूँ।
हाँ, निवेशक, देखिए देखिए, निवेशक कभी घोड़े पे नहीं चढ़ता।
हाँ। हम्म।
निवेशक अपने एजेंट के माध्यम से ऑपरेट करता है, क्योंकि निवेशक हमारे ही और आपकी तरह लेमैन है, जिसको इसका अर्थशास्त्र नहीं मालूम है शेयर मार्केट का।
जी। जी।
वो किसी न किसी को पकड़ेगा, किसी न किसी को जो है आपका जो है तमाम लोग मार्केट में बैठे हुए हैं, इस इसके एजेंट हैं जो कहेंगे कि भैया इसमें आप पैसा लगा दीजिए।
जी।
बहुत लोग रोज सट्टा खेलते हैं, वो ऑनलाइन रोज पैसा कुछ हजार दो हजार इन्वेस्ट करते हैं, दूसरे दिन जो है उसमें दो रुपया बढ़ा, चार रुपया बढ़ा, वो पैसा लेते हैं, फिर इन्वेस्ट करते हैं, किसी दिन छह रुपया घट गया तो उनका पैसा घट भी जाता है। ये ये ऑनलाइन भी होता है, कोई इसके लिए परमानेंट इन्वेस्टमेंट की आवश्यकता नहीं है। तो निवेशक तो आमतौर पर जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं उनके यहाँ भी कंपनी का मालिक थोड़ी निवेश करता है, वो तो कंपनी का मालिक और प्लस उसके यहाँ इसके मैनेजर लोग हैं जो इसके बारे में निगाह रखते हैं कि कहाँ क्या जा रहा है, कहाँ क्या नहीं जा रहा है। आखिर म्यूचुअल फंड क्या है? म्यूचुअल फंड में हर बैंक ने अपने यहाँ जो है वो क्या कहते हैं निवेशक स्पेशलिस्ट रखे हुए हैं, जो डिसाइड करते हैं कि जो किस स्टॉक में हमको ये पैसा लगाना चाहिए, किस स्टॉक में नहीं लगाना चाहिए। आमतौर पर निवेशक वो है जो एक छोटा मोटा निवेशक है, वो जब मार्केट का बहुत इस तरह उथल पुथल देखता है या उसका पैसा डूबता है तो मार्केट से बाहर हो जाता है, दूसरे निवेशक आ जाते हैं।
जी।
आज जो म्यूचुअल फंड फैल रहा है वो इसीलिए फैल रहा है ताकि जो निवेशक लेमैन है, जैसे मैं मान लीजिए लेमैन हूँ, तो मैं किसी भी अब दस रुपए की जगह मान लीजिए कोई शेयर चार सौ रुपए का मिल रहा है तो तीन सौ नब्बे तो अभी ज्यादा हो गया, तो हम उसमें इन्वेस्ट करके क्यों फंसेंगे?
जी।
हम किसी न किसी अपने उसके माध्यम से कहेंगे कि भाई इस आईपीओ में या एफपीओ में पैसा लगाना ठीक है कि नहीं, या हमारा पैसा किस स्टॉक में तुम लगाओगे। ये उसके फंड मैनेजर जो है वो समझ लीजिए कि वो ये पूरा व्यापार इस समय चला रहे हैं। तो हर्षद मेहता के समय जो खुद लोग सड़क पर जगह जगह फार्म बिकने लगा था और खुद भर भर के लोग जो है पैसा भेजने लगे थे, वो सारा मामला सर आज की डेट में खत्म हो गया है। आप दिल्ली में किसी भी मार्केट में घूम के देखिए, जहां पहले सड़क पर फार्म मिलता था निवेशन वाला, निवेशक वाला, वो नहीं मिल रहा है।
अच्छा।
दूसरी बात, जो पैसा भी है अब उसके लिए आपको बाकायदे उसका एक स्पेशल खाता फंड है, उसमें आप जो पैसा रखेंगे उसमें से पैसा उसमें ट्रांसफर होगा, आपके जनरल फंड से पैसा नहीं ट्रांसफर होगा।
इसीलिए जैसे आपका ऑनलाइन ट्रेडिंग भी जो लोग करते हैं, वो मान लीजिए कि उनका एक है कि खाते में हमारा दस हज़ार रुपया है, उन्होंने फंड मैनेजर से कहा कि भैया दस हज़ार रुपया हमारे में है और तुम अपने हिसाब से इसमें इसमें लगाओ, देखो इसमें बढ़ेगा घटेगा। वो कहेगा कि नहीं इसमें मत लगाइए तो नहीं लगाएँगे, लगा देंगे। अगर उनका पैसा मान लीजिए कि डूबा तो उस दस हज़ार वाला जो खाता है जो उस फंड मैनेजर के पास गिरवी है, उसमें से दस हज़ार में से वो पैसा निकाल करके जो है स्टॉक में भेज देगा और वहाँ से जो पैसा है वो आपके फंड में चला जाएगा।
आपको
ये बड़ा सिस्टमेटिक सिस्टम है सर। तो उसमें निवेशक होगा ये कि मान लीजिए कि कुछ लोग, आखिर हर्षद मेहता का इतना बड़ा कांड हुआ, सत्यम कंप्यूटर हुआ, तमाम और भी इस तरह के जो उसमें शेयर मार्केट में कांड हुए, उस कांड के बाद कुछ दिन तक निवेशक ठंडा रहता है, लेकिन फिर उसको क्योंकि वो उसका व्यापार है या वो उसका जो है आमदनी खर्च का हिसाब है।
लगता है
अब म्यूचुअल फंड ही है तो जो डिफेंसिव म्यूचुअल फंड है उसमें आपका घाटा नहीं होता, लेकिन आप जो ऑफेंसिव वाले में एकदम ब्लू चिप वाले में पैसा लगाएँगे तो वो खूब चढ़ता भी है और खूब उतरता भी है, दोनों तरह का।
सर, आखिरी सर लगता है कि आप शेयर मार्केट का शेयर मार्केट में
जितना रिस्क है उतना गेन है। और जी और जी बोलिए,
आप लगता है शेयर मार्केट में खूब पैसा लगा रहे हैं।
हम कहाँ लगाएँगे सर?
हम्म। तो शेयर मार्केट में लगवा रहे हैं इसलिए इतना आइडिया है, मुझे कुछ आइडिया नहीं है।
अब हम आपको क्या बताएँ सर, हमने पंद्रह हजार रुपए का जो है ब्लू चिप खरीद लिया जो है मास्टर गेन, दस दस रुपए का मिल रहा था यूटीआई का, और जब खुला तो सात रुपए सात रुपए में खुला।
अच्छा। <laughs>
फिर जैसे दस रुपया बीस पैसा हुआ, हमने उसको बेच के पैंतालीस हजार रुपया, पंद्रह हजार का पैंतालीस हजार रुपया अपना वापस निकाला। और आ, और समझिए कि वो जो बीस पैसा था वो एजेंट का कमीशन हो गया। और हर्षद मेहता हर्षद मेहता के जमाने में कुछ इन्वेस्टमेंट किया था, तो आपको बता रहे पैर की हड्डी टूट गई, सनीचर ने तोड़ी, तो कहते हैं कि सनीचर अगर तोड़ता है तो कुछ देता है।
आपका पैसा बच गया।
तो हर्षद मेहता का जो आपका शेयर था दस रुपए वाला पाँच हजार हो गया था, पाँच हजार तीन रुपए या पाँच रुपए।
क्या बात है।
हमने तुरंत अपने जो है एजेंट, हमारा एक दोस्त था, हमने कहा जल्दी यार उसका पैसा वापस करो। कहे क्यों? हम कहा यार जितना हमारा लगा है कुछ ज्यादा के साथ आ रहा है तो क्या प्रॉब्लम है, कम से कम हमारा पैसा तो वसूल हो गया। वो पैसा हमारा वसूल हो गया सर। और उस समय जो उस समय जो दस दस रुपए इसमें सब अडानी उडानी का शेयर, अंबानी का शेयर लिए थे ना, इस समय दस लाख हो गया है।
कितने मिले सर?
अभी निकाला नहीं है, उसी में बैंक में अभी उसी में अडानी के ही पास, अंबानी के ही पास।
क्या बात है।
और फिर लगाना बंद कर दिया हमने, हम बाहर निकल आए, हमने कहा ये सब काम हमारे बस का नहीं।
तो चलिए कुछ AmbedkarNama को भेज दीजिए सर।
<laughs> चलिए अंबानी वाला शेयर बेचेंगे तो भेजेंगे आपको। <laughs> अभी तो सब धान बाईस पसेरी है सर।
<laughs> नहीं, वो बाईस परसेंट तो है ना।
<laughs> तो ये मामला सर तो आप ये बताइए।
चलिए, लेकिन ये बहुत दिलचस्प है सर। आखिरी एक एक टिप्पणी दीजिए।
जी।
अगर अमेरिकन एजेंसी की रिपोर्ट सही है, व्हाट विल हैपन देन, क्या होगा?
देखिए, अगर अमे, अमेरिकन एजेंसी की रिपोर्ट सही है तो इनकी कंपनी डुबायमान है। और इतने निवेशकों का पैसा जो चला गया, मैं तो कह रहा हूँ सरकार बताए ना, आखिर आर्थिक उदारीकरण में जो साइबर क्राइम हो रहा है, कि ज़िम्मेदारी किसकी है? आप चाहते हैं कि रुपया भी हम डिजिटल करें, हर चीज़ में हम अपना नंबर डालें, और कहाँ से हमारे साथ फ्रॉड हो जाएगा तो फ्रॉड को रोकने की ज़िम्मेदारी किसकी है? हमारी।
यस।
आपने, आप नोट छापते हैं और नोट छापने के बाद आपके टकसाल से जो है जब नोट निकलती है तो आप कहते हैं कि नकली नोट बाज़ार में चल रहा है, आप नकली नोट पकड़ते हैं, नकली नोट बनाने वाले को छापते हैं। आपके पास ऐसी व्यवस्था क्यों नहीं है कि कोई नकली नोट जो है, नकली नोट उस तरह का छप ही ना सके? आपने साइबर, जब सब आप चाहते हैं कि साइबर के हिसाब से आपका लेन देन हो, साइबर के हिसाब से हो, साइबर मनी हो, साइबर रुपए हो, आपके जो है पे में जो है आपकी जो एजेंसियाँ हैं उनके माध्यम से उनका पेमेंट हो और सब हो, उसके बाद अगर अगला आदमी फ्रॉड का शिकार हो जा रहा है तो ज़िम्मेदारी किसकी है?
हम्म। सरकार की होगी।
मतलब आप बताइए, आप, आपने आज तक ऐसा क्यों नहीं कहा कि बैंक से, जैसे आपका नाम मान लीजिए कोई नंबर माँगता है, कोई केवाईसी माँगता है और आपके साथ बैंक में फ्रॉड हो जाता है, आपने ऐसा क्यों नहीं कहा कि बैंक में कोई भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन बैंक के द्वारा अगले को इन्फॉर्म करके और उससे यस लेकर के तब होना चाहिए जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन हो रहा है।
हम्म।
हम ही करें, लेकिन आप हमसे उस बैंक से हमसे पूछवाइए, बैंक से कहिए कि जब आपके पास ऑनलाइन आता है तो आपके पास ऐसी जनरेट, ऐसी व्यवस्था जनरेट आपको करनी चाहिए कि तुरंत अगले से पूछे कि क्या आपने इतना रुपया यहाँ ट्रांसफ़र करने के लिए कहा है, और अगर हम कहें कि हाँ कहा है,
जाहिर है। हम्म।
हम कहें और उसका एक प्राइवेट नंबर दीजिए। आगे जो ट्रेनें चलती हैं तो आप ये सोचिए कि जो एक्सीडेंट हो जाता है तो कैसे स्टेशन मास्टर या स्विचमैन या केबिन मैन फंसता है।
जी।
क्यों? क्योंकि कंट्रोल से सीधे सीधे जुड़ा रहता है स्टेशन मास्टर, और स्टेशन मास्टर से जुड़ा रहता है सिग्नल वाला, और स्टेशन मास्टर उससे कहता है कि इस लाइन पर ये गाड़ी को ले लो और ये प्राइवेट नंबर है, वो अपने उसमें नोट करता है कि वो प्राइवेट नंबर माने कोड है कि हमने इस कोड से आपको ये आदेश दिया है, और फिर वो करता है मान लीजिए गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया तो उसके लिए जिम्मेदार स्टेशन मास्टर होता है। फिर स्टेशन मास्टर कहता है कि हमको तो साहब ये कोड जो है वो क्या कहते हैं कंट्रोल रूम से मिला था, तो कंट्रोल जिम्मेदार हो जाता है। तो ज़िम्मेदारी फिक्स होती है ना, यहाँ तो कोई ज़िम्मेदारी ही नहीं है।
हम्म।
यहाँ तो आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप खाता खोलिए, आप बिना खाता खोले ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते, खाते से फ्रॉड हो जाए तो आप जिम्मेदार हैं, सरकार पल्ला झाड़ देगी। आप उनके साइबर सेल में रिपोर्ट लिखाइए, छह छह महीना आठ आठ महीना हो जाए, साल साल भर हो जाए, उसका कोई रिस्पांस ना मिले कि क्या हुआ।
तो आप जो व्यवस्था कर रहे हैं तो उसका लूप होल दूर करने की ज़िम्मेदारी आपकी है कि कंज्यूमर की है या एक आम आम, आम नागरिक की है? आखिर जो अडानी इतना बड़ा फ्रॉड कर रहा है और इतने बड़े जो है मतलब अमेरिका की फर्म ने दो साल के रिसर्च के बाद डंके की चोट पर ये जो है रिपोर्ट छापी है और ये भी तैयार है कि आप जो है इंटरनेशनल कोर्ट में या अमेरिका कोर्ट में उसके खिलाफ मुकदमा करेंगे और गलत साबित होगा तो उसकी कंपनी बंद हो जाएगी, इतना पैसा कंपनसेशन देना पड़ेगा कि उसका बाजा बच जाएगा।
हम्म।
इसके बाद छापा। तो आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है देश को बताएँ कि जो उसने छापा है वो हम जाँच करा रहे हैं या नहीं करा रहे हैं, या आप लोग कुछ दिन के लिए निवेश बंद कीजिए या कुछ देर के लिए उसका फ्रीज कीजिए कि जो बाकी लोगों का पैसा लिया है, या आप इंतज़ार कर रहे हैं कि मेहुल चौकसी और जो है वो क्या कहते हैं उनकी तरह जो है देश छोड़ के माल्या की तरह भाग जाएगा या इस तरह के तमाम लोगों की तरह भाग जाएगा।
एकदम। एग्जैक्टली। एग्जैक्टली।
आप कह तो रहा है वो कि शेयर बेच के एक दिन निकल लेगा।
हम्म।
क्या मतलब है इसका?
ये जाएगा कहाँ? जाएगा कहाँ?
मॉरिशस जाएगा, दुबई जाएगा, जहाँ टैक्स हेवन में सब इसके नातेदार रिश्तेदार बैठे, इंग्लैंड चला जाएगा तो आएगा क्या? रोज तो अखबार में आप पढ़ते हैं कि माल्या हार गया अब आने वाला है, तो नी, नीरव वो हार गया तो अब आने वाला है, तो मेहुल चौकसी हार गया तो अब आने वाला आया। आठ साल सात साल से तो आप देख रहे हैं, छह साल से।
क्या बात है सर, आप बहुत तगड़ा रिसर्च करके रखे हुए हैं मामला।
<laughs>
हम अपना पैसा शेयर मार्केट में नहीं लगाए हैं, पीएफ में है, आपको दे देंगे। और रिटायरमेंट के बाद इलाहाबाद आके रहूँगा आपके हवेली में। दोस्तों ये जेपी सिंह साहब हैं, इनकी बड़ी बड़ी हवेली है इलाहाबाद में, सिविल लाइंस में।
नहीं सर, ये हमारा हमारा फ्लैट है सर, हवेली नहीं है।
नहीं नहीं, और
हवेली नहीं है सर, फ्लैट है। फ्लैट है सर, हवेली नहीं।
नहीं, हवेली, हवेली में रहते हैं और बड़े जमींदार हैं।
नहीं नहीं, फ्लैट। <laughs>
कभी इलाहाबाद जाइए तो JP Singh साहब से जरूर मिलिए।
नहीं सर, जमींदारी तो हमारी गंगा जी में बह रही है <laughs> बलिया में दोनों बांधों के बीच में।
<laughs>
<laughs>
हाँ, तो ये बेबाक था।
जी।
अब अडानी क्या दुनिया का सबसे बड़ा फ्रॉड है, ये समझना है आपको। अपने पैसे कहीं लगा रहे हैं तो लगाने से पहले दस बार सोचिए और सोचिए और उस पर अमल लाइए। और ये वीडियो पूरा सुनिएगा जरूर, क्योंकि JP Singh साहब ने जो बातें कही है ना, वो जी
सब लोग सरकार से कहिए कि जितने हमारे दर्शक हैं, जहाँ हो कहें सरकार से मांग करें, अपने जनप्रतिनिधि से मांग करें जो संसद में विधानसभा में है, कि सरकार जो है घोषित करे कि जो है ये अडानी वाला मामला फ्रॉड नहीं है।
हम्म। चलिए, पूरा वीडियो देखते रहिए, शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए। जल्दी मिलता हूं आपसे अगले एपिसोड में। JP Singh साहब को पूरा लंबा सुनिएगा, ये बगैर रिसर्च के बात नहीं करते और ambedkarnama का एक अपना क्रेडेंशियल है कि बगैर शोध के कोई यहाँ पे चर्चा हम लोग नहीं करते हैं, कथा कहानी की बात नहीं करते हैं, हम लोग कथावाचक नहीं। शुक्रिया की वॉचिंग एंड शेयरिंग ambedkarnama. आपसे मिलता हूँ अगले एपिसोड में। शुक्रिया, शुक्रिया sir, thank you.
जी sir, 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 sir नमस्ते।